नमस्कार, बहुत स्वागत है आपका। आप देख रहे हैं Grand Dharma Sanmarg. दोस्तों, श्री रामचरितमानस में हमें एक प्रसंग मिलता है, जासु नाम बल शंकर काशी, देत सबनही समगति अविनाशी। और पुराणों में एक श्लोक मिलता है, राम नाम प्रभावं ही सर्वदेव प्रपूजनम, महेश एव जानाति नान्यो जानाति जैन में। दोस्तों, कहने का तात्पर्य ये है, शिव जी राम जी को पूछते थे और राम जी शिव में रमे हुए थे, यानी शिव जी के आराध्य राम हैं। वो खुद राम नाम का माला जपते हैं और राम जी खुद शिव जी के अनन्य भक्त हैं। नमः शिवाय नमः शिवाय में ही रमे रहते हैं। आज हम आपको बताएंगे, अगर जीवन में तमाम परेशानियां आपको परेशान किए हुए हैं और आपके कुंडली में तमाम ऐसे ग्रह दोष है जिसके कारण आप ऊपर नहीं उठ पा रहे हैं, मानसिक शांति नहीं मिल रही है, दिन का सुकून छीन गया है, रातों की नींद हराम हो गई है, तब ऐसे में शिव के शरण में आए और ओम तत्पुरुषाय विद्महे महादेवाय धीमहि तन्नो रुद्रः प्रचोदयात् इस मंत्र का जप करें। कम से कम सावन के महीने में जप कर ले, आपकी तमाम जो परेशानियां हैं जीवन की कहीं ना कहीं वो समाप्त हो जाएगी। इस मंत्र का जप कम से कम पाँच बार तो रोज ही कीजिएगा, कभी भी कर सकते हैं, सारे दिन में, रात में भी कर सकते हैं, सोने के पहले। भगवान हर समय अवेलेबल हैं, बस आप दिल से पुकारें। फिर से सुन लें, ओम तत्पुरुषाय विद्महे महादेवाय धीमहि तन्नो रुद्रः प्रचोदयात्। जी हाँ दोस्तों, नमः शिवाय का मंत्र तो है ही अपने आप में अलबेला, उसका कोई जोड़ ही नहीं, लेकिन इस मंत्र का जप भी कहीं ना कहीं आपको जीवन में तमाम परेशानियों से बचा कर रखेगा। तो दोस्तों, हम आपसे विदा लेते हैं। आप भी जपिए, या तो राम राम जपिए, नमः शिवाय जपिए, या फिर रुद्र गायत्री मंत्र जपिए। जीवन की नैया तो यूं ही पार हो जाएगी, क्योंकि शिव के शरण में जो आए हैं वो कभी आज तक ऐसा नहीं हुआ कि वो खाली हाथ रह गए हैं। प्लीज़ अगर पसंद आए, जीवन में चमत्कार हो तो लाइक कर सब्सक्राइब करें। धन्यवाद। हर हर महादेव, हर हर महादेव।